नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर। रांची व्यवहार न्यायालय में न्यायिक मामलों की सुनवाई आज से प्रातःकालीन शुरू हो गई है। इस दौरान अदालती कार्रवाई सुबह सात बजे से बारह बजे तक चलने की निर्धारित की गई है। प्रातःकालीन कोर्ट 25 जून तक जारी रहेगी। इसकी अधिसूचना पूर्व में जारी कर दी गई थी। प्राची व्यवहार न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश पर रजिस्टर डीएन शुक्ला ने आदेश की जानकारी तमाम अदालत और जिला बार एसोसिएशन को दी थी। रांची जिला बार एसोसिएशन के सचिव संजय कुमार विद्रोही ने बताया कि अप्रैल के फर्स्ट सोमवार से हर वर्ष अदालत कार्यों की सुनवाई प्रातःकाल हो जाती है। इसी कड़ी में आज से रांची व्यवहार न्यायालय में प्रातःकाल न्यायिक कार्यों की सुनवाई हो रही है। अदालत में सभी अधिवक्ता उपस्थित हुए और सबसे पहले खुशी की बात यह है कि पहले के जैसे ही वकीलों की उपस्थिति रांची व्यवहार न्यायालय में भी देखने को मिली। साथ ही उन्होंने कहा कि अदालत में प्रातःकाल सुनवाई होने से सभी लोगों को सहूलियत होगी। उन्होंने कहा कि कोविड 19 काल में मुवक्किलों को कोर्ट परिसर में एंट्री नहीं थी, उसे रांची व्यवहार न्यायालय ने हटा दिया है। आपको बता दें कि रांची व्यवहार न्यायालय में प्रत्येक वर्ष गर्मी के मौसम को देखते हुए अप्रैल महीने के पहले सप्ताह से कोर्ट में न्यायिक मामलों की सुनवाई प्रातःकालीन शुरू हो जाती है। उसी कड़ी में आज से अदालत ने न्यायिक मामलों की सुनवाई प्रातःकाल की गई है।
फर्स्ट वीक के जो पहला सोमवारी होता है उस दिन से न्यायिक कार्य जो है पूरे झारखंड में जो है मॉर्निंग हो जाता है। लेकिन इस बार विभिन्न जिलों में अलग अलग डेट को हुआ है। टाटा में मैं मुझे जानकारी कि एक तारीख को हुआ था, धनबाद में ग्यारह तारीख को शुरू होगा। रांची में आज से मॉर्निंग कोर्ट चालू हो गया है। लेकिन पहली बार यह आश्चर्य है कि मॉर्निंग कोर्ट में भी जो है आज अटेंडेंस अधिवक्ताओं का और वकील का शत प्रतिशत है। इसलिए पहले से वकील एडवोकेट्स भी और वकील भी जागरूक थे, इसलिए कोई कठिनाई आज नहीं हुई है और शत प्रतिशत जो है अधिवक्ताओं की उपस्थिति आज दर्ज की गई है। जिला बार एसोसिएशन ने अब पूर्व में अपना जितना भी गाइडलाइन कोविड से संबंधित दिया हुआ था, जो रिस्ट्रिक्शन था कि आपको मोकिल्स को कम एंट्री था, लेकिन अब जबकि पूरी सरकार जो है, सरकार जो है, झारखंड सरकार सभी जगह से रिस्ट्रिक्शन हटा दिए हैं, स्कूल बच्चों तक की खुल गई है, तो हम लोगों ने भी अब ये रिस्ट्रिक्शन अपने तरफ से विड्रॉ कर लिया है। माने हमने कुछ बोला नहीं है, लेकिन हमने किसी को अब मना करना बंद कर दिया है। अब जितने भी मोकिल हैं, सब मोकिल जो है अब अपने अधिवक्ता के पास आ रहे हैं, काम कर रहे हैं और अब जा रहे हैं।